तो दोस्तों ये तो आप सब जानते हैं कि सुसान सिंग की फिल्म छिचोरे के बाद उनके पास साथ फिल्मे आई थी लेकिन एक एक करके वो साथो फिल्मे उनके हाथ से निकल गई और कहीं न कहीं इसी वज़े से सुसान सिंग राजपूत को काफी बड़ा गेहरा सदमा भी लगा था लेकिन दोस्तों आपको जानकर हिरानी होगी कि सुसान सिंग राजपूत के हाथ से नो एसी फिल्मे निकल चुकी है जिन फिल्मों में सुसान सिंग राजपूत आलमोस्ट कन्फर्म हो चुके थी लेकिन बाद में इन फिल्मों में सुसान सिंग राजपूत को नि इस फिल्मों में दूसरे हीरों हमें देखने को मिले। तो इस लिश्ट में सबसे पहली फिल्म है आसिकी 2。 आसिकी 2 2013 किया एक ब्लोकबश्टर फिल्म थी जिस फिल्म का म्यूजिक भी काफी ज्यादा सूपर हिट था। आपको बता दे दोस्तों आसिकी 2 फिल्म के लिए सुसान सिंग राजपूत ने ओडिशन भी दिया था और इस फिल्म के लिए सुसान सिंग राजपूत कर लिया था। वही दोस्तों दूसरी फिल्म है संजे लिला भनसाले की मूवी राम लिला जिया दोस्तों 2013 में ही आई राम लिला फिल्म इस फिल्म के लिए भी सुसान सिंग राजपूत का ओडिशन हुआ था और ओडिशन में भी सुसान सिंग राजपूत सेलेक्ट हो चु मेरनवीर सिंग को साइन कर लिया गया वही दोस्तों तीसरे फिल्म थी बाजी राओ मस्तानी जिया दोस्तों संजलिला भनसाली ने दूसरे बार फिर से यहाँ पे सुसान सिंग राजपूत को अपने फिल्म के लिए अप्रोच किया था बाजी राओ मस्तानी के लिए और इस फिल्म के लिए भी सुसान सिंग राजपूत ने अपना ओडिसन दिया था और फिर से वो पास हो चुके थे लेकिन दोस्तों यहाँ पे फिर से डेट्स की प्रोब्लम आ चुकी थी क्योंकि सुसान सिंग राजपूत के अपकमिंग फिल्म जिसका नाम था पानी इस फिल्म की सुटिंग का सेडियूल और यहाँ पे बाजी राओ मस्तानी फिल्म का सेडियूल सेम रहा था जिसके चलते सुसान सिंग राजपूत ने बाजी राव मस्तानी फिल्म खुद छोड़ दी हलाकि बाद में पानी फिल्म भी सेल्व हो गई और आज तक पानी फिल्म भी रिलिज नहीं हो पाई इसके बाद दोस्तों चोथी फिल्म थी फितूर 2016 में फितूर फिल्म जिस फिल्म को डाइरेक्ट किया था अभिसेक कपूर ने जिनोंने सुसान सिंग राजपूत के पहली फिल्म काई पोछे को भी डाइरेक्ट किया था यहाँ पर अभिसेक कपूर इस फिल्म में भी सुसान सिंग राजपूत को लेना चाहते थे वही दोस्तों पाचवी फिल्म है बेफिकरे जो कि रिलीज हुई थी 2016 में इस फिल्म को प्रोड्यूस किया सा एस राज बेनर ने आपको बता दे दोस्तों इस फिल्म में वानी कपुर और सुसान सिंग राजपूत ही नजर आने वाले थे लेकिन इस फिल्म की जो को ही चेंज करके फिल्म में काश्ट कर लिया रनवीर सिंग को हलाकि सुसान सिंग राजपूत की बात सही साबित हुई बेफिकरे फिल्म लोगों को पसंद नहीं है और बेफिकरे भी बोक्स ओफिस पर फ्लोप हो गई वही दोस्तों चटी फिल्म है हाप गल्फ्रेंड जो दिने स्विजान के प्रोडक्सन की एक फिल्म कर रहे थे जिसकी वज़े से उनके हाथ से हाप गल्फ्रेंड फिल्म चली गई और इस फिल्म में आरजुन कपूर को बाद में काश्ट कर लिया गया वही दोस्तों साथवे फिल्म है 2019 में रिलिज हुई फिल्म रोमियो अकब वाल्टर आपको बता दू इस फिल्म में जोन इब्राहिम के पहले सुसान सिंग राजपूत को काश्ट किया जाना था लेकिन इस फिल्म की डेट भी सुसान सिंग राजपूत के सेडियूल से मेच नहीं हुई जिसके चलते ही इस फिल्म को सुसान सिंग राजपूत ने कोई वज़य बताए इस फिल्म से बाहर निकाल दिया गया और सुसान सिंग राजपूत की जगा इस फिल्म में फिर से अधित्तरोय कपूर को साइन कर लिया गया वही दोस्तों नोवी और लाश्ट फिल्म है सारे जहां से अच्छा आपको बता दे दोस्तों सारे जहां से अप्रोच किया, सल्मान खान को भी अप्रोच किया और साथी साथ आमिर खान को भी अप्रोच किया लेकिन किसी ने इस फिल्म को साइन नहीं किया और फाइनली सारे जहां से अच्छा फिल्म डिब्बा बंध हो गई तो दोस्तों ये थे सुसान सिंग करियर की नो एसी फिल्म जिन फिल्मों में लगभग सुसान सिंग राजपूत कनफोर्म हो चुके थे लेकिन उन्हें बाद में इन फिल्मों से निकाल दिया गया।